हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक हैं। खासतौर पर इनकी सूर्य फिंगर की अगर हम लंबाई को देखें तो बहुत ही अच्छी लंबाई में इनकी सूर्य फिंगर नजर आ रही है। यह जो फिंगर है अनामिक, अनामिका उंगली, इसको हम सूर्य की फिंगर कहते हैं। अगर यह फिंगर काफ़ी अधिक लंबाई में और ख़ास तौर पर यह फिंगर इस तर्जनी से ज़्यादा लंबी हो तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर तर्जनी से काफ़ी अधिक लंबाई में आपको नजर आएगी, तब यह व्यक्ति को काफ़ी अच्छा सोशल सर्कल देती है। लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति रिस्क टेकर हो सकते हैं, जीवन में डिसीजंस लेते समय कई बार जल्दबाजी दिखाने की हॉबी इनकी रह सकती है। कई बार अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स को ऐसी जगहों पर कर सकते हैं जहां पर रिस्क हो, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में भी अपनी धन को लगाने की रुचि इनके भीतर रह सकती है। लेकिन इस फिंगर का लंबाई में होना नेटिव को काफ़ी अच्छा क्रिएटिव पर्सन बनाती है, काफ़ी अच्छी क्रिएटिविटी और आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। शनि फिंगर की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो फिंगर है शनि की फिंगर कहलाती है, बिल्कुल स्ट्रेट और अच्छी लंबाई में इस फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी मेहनती नेचर का रहेगा। हार्डवर्किंग होने के साथ साथ एक डिसिप्लिन्ड टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम गुरु फिंगर की बात करें तो थोड़ी सी शॉर्ट होती हुई या फिंगर, जिस वजह से लीडरशिप क्वालिटीज में थोड़ी वीकनेस देखने को मिल सकती है। इस फिंगर का शॉर्ट होना नेटिव को फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों को भी कम करता है। साथ ही साथ ऐसे ही शॉर्ट फिंगर होने की वजह से नेटिव को प्रवास करना पड़ सकता है, अपने घर से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर रहने की संभावनाएं भी इस फिंगर के शॉर्ट होने की वजह से रहती हैं। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है लेंथ में सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के लगभग करीब पहुंचती हुई, लेकिन थोड़ी सी शॉर्ट नजर आ रही है, जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रह सकती है। लेकिन ओवरऑल कम्युनिकेशन स्किल्स यहां पर काफी अच्छे नजर आ रहे हैं, कोई मेजर इशू इनके कम्युनिकेशन स्किल्स और बिजनेस एक्यूमेन में नजर नहीं आ रहा। फिंगर्स के बीच में गैप्स का होना, खासतौर पर इन दोनों फिंगर्स के बीच में, अगर यहाँ पर गैप मौजूद हो तो नेटिव थोड़ा जिद्दी स्वभाव का होता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव इनका इस गैप की वजह से रह सकता है। चलिए आगे देखते हैं इनकी माउंट्स को भी। फिंगर्स के ऊपर यहाँ पर आपको कुछ खड़ी रेखाएँ भी नजर आएँगी। इस तरह की खड़ी रेखाएँ आपको लगभग इनकी सभी फिंगर्स के ऊपर नजर आएँगी। ऐसी रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव होता है। ऐसी रेखाएँ होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर भी इस तरह की रेखाओं की वजह से व्यक्ति की रहती है। आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं इनके माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनका जो सूर्य पर्वत है, सूर्य की फिंगर है और इनका शनि, ये सभी काफी हाई सेट हैं, जबकि इनका मरकरी जो है लो सेट होता हुआ आपको नजर आएगा। थोड़ा नीचे से यह फिंगर शुरू होती है, जिसको हम लो सेट फिंगर भी कहते हैं। इस तरह का मरकरी होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी शर्मीली और शाई हेजिटेशन वाली रह सकती है। लेकिन ओवरऑल अगर हम देखें तो कोई मेजर इश्यू कम्युनिकेशन स्किल्स में नजर नहीं आ रहा, क्योंकि यह जो माउंट है आपको उभरा हुआ नजर आएगा। बुध की रेखाएं इस माउंट के ऊपर मौजूद हैं। यह जो रेखाएं हैं इन्हें हम मरकरी लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाओं का इस एरिया पे होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की हीलिंग क्वालिटीज काफी अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाले होते हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर भी आपको बुध की रेखाएं नजर आएंगी, भले ही यह रेखाएं बहुत लंबाई में नहीं है, इन्हें हम हेल्थ लाइंस भी कहते हैं। अगर ये बहुत स्ट्रांग रेखाएं हों तो व्यक्ति को बहुत अच्छी एक्सीलेंट हेल्थ देती हैं, लेकिन अगर यह शॉर्ट रह जाएं तो नेटिव को थोड़ी सी दिक्कत हेल्थ रिलेटेड भी आ सकती है। और मेजर प्रॉब्लम की बात नहीं यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, कुछ माइनर इश्यूज रह सकते हैं, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो मरकरी रेखाओं का होना नेटिव के बिजनेस एक्यूमेन को और कम्युनिकेशन स्किल्स को काफी बेहतर कर रहा है। बात करते हैं इनकी सूर्य पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य माउंट यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है। सूर्य माउंट अगर दब रहा हो तो यश मिलने में थोड़ी कमी रह सकती है। यह माउंट, यह एरिया अगर उठा हुआ हो और लंबी सूर्य रेखा हाथ में हो, लंबी सूर्य रेखा से हमारा मीनिंग है कि अगर यहाँ से कोई रेखा शुरू होकर यहाँ तक पहुंच जाए, या कई बार क्या होता है यहाँ से कुछ, यहाँ से लंबी सूर्य रेखा, इस तरह से कोई लंबी रेखा हाथ में होती है। ऐसी रेखा जिनके भी हाथ में होती है ऐसे व्यक्ति बहुत भाग्यशाली होते हैं। लंबी सूर्य रेखा होने से बहुत अच्छा नेम एंड फेम व्यक्ति को मिल पाता है। यहाँ पर भी सूर्य रेखा मौजूद है, लेकिन यह रेखा आपको इनकी हार्ट लाइन के ऊपर ही नजर आएगी। हार्ट लाइन के ऊपर इस रेखा का होना नेटिव को लेटर एज में लाभ देता है। 60 की एज के बाद ऐसे व्यक्ति को इस रेखा का फायदा मिल पाता है और काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में ऐसे नेटिव बना पाने में कामयाब हो जाते हैं। बात करते हैं इनके शनि पर्वत की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि का जो एरिया है, यह एरिया आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। एक फ्लैट शनि माउंट हम इसको कह सकते हैं, जिस वजह से जीवन में संघर्ष रहता है। ऐसे व्यक्ति को हार्डवर्क करना पड़ता है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर काम करना पड़ता है। लेकिन अच्छी बात क्या है कि एक लंबी भाग्य रेखा इनके हाथ में मौजूद है। यहाँ से शुरू होने वाली भाग्य रेखा आपको लगभग इस एरिया तक आती हुई, ऐसी भाग्य रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में हर तरह के कंफर्ट्स मिलेंगे। इसी रेखा को हम कंफर्ट लाइन भी कहते हैं। यह रेखा अगर हाथ में मौजूद होती है तो नेटिव एक कंफर्टेबल लाइफ को भी एंजॉय कर पाता है। यहाँ से एक रेखा और चलती हुई शनि पर्वत की तरफ, इस तरह की रेखा का होना 40 की एज के बाद और भी अधिक तरक्की को इंडिकेट करता है। ऐसी दो रेखाएं हाथ में मौजूद हों तो ऐसा व्यक्ति अपने मेहनत के बलबूते पर जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाता है। बात करते हैं इनके गुरु पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे गुरु का जो एरिया है उभरा हुआ है। यहाँ पर एक बहुत अच्छा क्रॉस का चिन्ह बनता हुआ, गुरु पर्वत के ऊपर क्रॉस का चिन्ह बनना सबसे शुभ माना जाता है। यहाँ पर ऐसा चिन्ह बने तो नेटिव की रुचि रिलीजन में रहती है, स्पिरिचुअल टाइप की पर्सनैलिटी, बहुत अच्छी नॉलेज ऐसा व्यक्ति गेन कर पाता है और एक सोशल वर्कर टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। और ऐसे व्यक्ति को समाज में काफी अच्छा मान सम्मान भी अपने अच्छे कार्यों की वजह से मिल पाता है। यहाँ पर आप देखेंगे एक आंख जैसी आकृति इस एरिया पर बनती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह के चिन्ह को बुद्धाजाई का चिन्ह कहा जाता है और ऐसा चिन्ह होना, साथ में इस तरह का क्रॉस होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की सिक्स सेंस बहुत अच्छी रहने वाली है। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास भी बखूबी हो जाता है। इनके गुरु पर्वत के ऊपर कुछ प्रोग्रेस लाइंस भी आप देख पाएंगे, जो बारीक रेखाएं यहां से इस तरह से ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं। ऐसी रेखाएं होना बहुत ही अच्छा संकेत होता है। इन्हें हम तरक्की की रेखाएं कहते हैं, प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव अपने जीवन में काफी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहता है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी हार्ट लाइन कुछ इस तरह से और एक ब्रांच यहाँ से नीचे की तरफ चलती हुई। इस तरह की ब्रांच होने से नेटिव के भीतर अग्रेशन अधिक रह सकता है। ओवरऑल एक प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी हार्ट की लाइन दर्शा रही है, लेकिन थोड़ी अग्रेसिव अप्रोच भी लाइफ में रहेगी। और हार्ट लाइन का यहाँ पर काफ़ी अच्छी स्थिति में होना बेहतर है, लेकिन यहाँ पर आकर आप देखेंगे एक छोटा सा डॉट, ब्लैक डॉट, एक तिल जैसा चिन्ह आपको नजर आएगा और एक हल्का सा आइलैंड भी यहाँ पर बनता हुआ कुछ इस तरह की एक आइलैंड की फॉर्मेशन बहुत ही बारीक आप यहाँ पर देख पाएंगे। लगभग 55 के बाद की एज से थोड़ी ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है और 60s की एज में थोड़ी प्रॉब्लम अधिक रह सकती है, तो इन्हें अपनी हार्ट की हेल्थ का भी काफी अधिक ध्यान रखना चाहिए। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छी मस्तिष्क रेखा आप देख पाएंगे और बिल्कुल स्ट्रेट माइंड लाइन है। एक स्पष्ट माइंड लाइन का होना अच्छी मेमोरी को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति काफी प्रैक्टिकल माइंडेड होते हैं जिनकी ये रेखाएं सीधी हों, बिल्कुल नीचे की तरफ झुकी हुई ना हो। तो यहाँ पर कोई मेजर इशू नजर नहीं आ रहा माइंड लाइन के जरिए, लेकिन कुछ कुछ रेखाओं का अंदर की तरफ से आकर यहाँ टच करना थोड़ा स्ट्रेस इन्हें जीवन में दे सकता है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहाँ पर देखेंगे एक लंबी लाइफ लाइन इनके हाथ में मौजूद है और लाइफ लाइन के लास्ट में चलकर एक फिश जैसी आकृति बनती हुई, इस तरह का फिश का सिंबल आप देख पाएंगे बिल्कुल क्लियर इनके हाथ में बनता हुआ। इस चिन्ह का होना केतु एरिया के ऊपर बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसा चिन्ह अगर हथेली पर बनता है तो व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं। लंबी दूरी की यात्राएं, विदेश यात्राएं करने का मौका ऐसे व्यक्ति को मिल पाता है और इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावना या इंश्योरेंस का पैसा ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में मिल सकता है जिनके हाथ पर केतु पर्वत के ऊपर इस तरह का कोई चिन्ह मौजूद हो। उसके साथ साथ इनकी जो जीवन रेखा है वो भी बाहर की तरफ निकलती हुई, इस तरह की जीवन रेखा जो थोड़ा बाहर का रुख कर कर चंद्र पर्वत की तरफ बढ़े, यह इंडिकेट करती है कि व्यक्ति को अपने घर से या जन्म स्थान से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर रहना पड़ सकता है। लंबी दूरी की यात्राएं जीवन में अधिक रहती हैं, क्योंकि आप यहाँ पर देखेंगे आपको छोटी-छोटी रेखाएं जो नीचे से ऊपर की तरफ चल रही हैं ये भी चंद्र पर्वत के ऊपर नजर आएंगी और लाइफलाइन खुद ब खुद मून के एरिया तक पहुंचती हुई, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति लाइफ में कई बार लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं, विदेश यात्राएं रहती हैं, किसी दूसरे स्थान पर जाकर परमानेंटली सेटल होने की संभावनाएं भी जीवन में ऐसी रेखाएं देती हैं। ओवरऑल अगर लाइफ लाइन की लंबाई की बात करें तो लगभग 75 से 80 के बीच की एज रहने की संभावनाएं रहेंगी। उसके साथ साथ यह जो रेखा आपको नजर आ रही है अंदर की तरफ, इस रेखा को हम मंगल की रेखा कहते हैं और जिनके हाथ पर यह रेखा मौजूद होती है, मंगल रेखा मौजूद होती है, ऐसे व्यक्ति थोड़े अग्रेसिव नेचर के हो सकते हैं, लेकिन अच्छी एनर्जी व्यक्ति के भीतर रहती है। और प्रॉपर्टी के मामले में ऐसे व्यक्ति लकी देखे जा सकते हैं, अपने जीवन में अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं। वीनस यानी शुक्र पर्वत की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे यह जो एरिया है वीनस का एरिया कहलाता है। उठा हुआ वीनस माउंट जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं देता है, लेकिन थोड़ा खर्चीला स्वभाव भी ऐसे व्यक्ति का हो सकता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर आड़ी रेखाओं का होना, इस तरह की रेखाएं होना अच्छा संकेत नहीं होता। ऐसी रेखाएं जितनी अधिक मात्रा में और जितनी गहरी होंगी उतनी ज्यादा चिंताएं परिवार की तरफ से व्यक्ति को मिलती हैं। कुछ ना कुछ वरीज ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में फैमिली लाइफ को लेकर, मैरिड लाइफ को लेकर फेस करता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।